सोनी और महिवाल सोनी के पिता एक कुमार थे और महिवाल से उसकी शादी के सक्ट खिलाफ थे इसलिए उन्होंने सोनी की शादी एक कुमार जो की चैनाब नदी के किनारे रहता था उससे करवा दी ये बात जब महिवाल को पता चली तो वो तो बावला सा हो गया फकीरों की तरह उसी चेनाव नदी के दूसरी तरफ रहने लगा हर रात सब के सोजाने के बाद सोनी एक पका मठका जो की डूपता नहीं था उसकी मदद से तैर के चेनाव के उस पार जाय करती महिवाल से मिलने दिस से कुली आर दी घड़या घड़या आवे घड़या धीरे धीरे बात सब को पता चलने लगी और एक रात गुस्से में सोनी की ननंद ने पक्के मठके की जगे एक कच्चा मठका रख दिया ताकि सोनी दूप जाए सोनी को दूपता देख महिवाल ने भी नदी में छलांग मार दी और आखिरकार वो दोनों एक हो ही गए यार नू मिलेगी अजलाश यार दी घड़या घड़या आव घड़या परचना दे दिसे कुली यार दी